खुद कर लोगे अगर आपको चीजें यूजफुल लगेंगे तो। ठीक, खत्म। चलिए स्टार्ट करते हैं। रशिया बना है लार्जेस्ट इंपोर्टर किस चीज का? पिग आयरन का। किस देश की, यानी किस देश का पिग आयरन रशिया सबसे ज्यादा खरीदता है हमारे इस फाइनेंशियल ईयर में? तो वो है हमारा भारत। ठीक है, तो ये चीज तो आपको, मतलब ये क्वेश्चन ही पूछने का मकसद यही था कि मैं आपको बताऊं कि हमारे देश के साथ ये चीज हुई है। ठीक है, तो ये बहुत ही सिंपल सी न्यूज है, तो ये पहले से मैंने टिक भी कर रखा था एक्चुअली इसमें। <laughs> तो रशिया से आप याद क्या रखोगे? रशिया से आप याद रखोगे सरमाट मिसाइल। ठीक है, सरमाट मिसाइल हमारी कहाँ की है? रशिया की मिसाइल है। यहीं पे आप याद रखोगे रशिया का विक्ट्री डे परेड होता है कब? नाइन्थ मई को। नाइन्थ मई को हमारा होता है विक्ट्री डे परेड रशिया का। ठीक, और साथ में आप याद रखेंगे कि रशिया एक्चुअली वो है जिसने जो एक्चुअली चेस ओलंपियाड को होस्ट करने वाला था। जो हमारा चेस ओलंपियाड भी हुआ है ना, उसको होस्ट करने वाला था रशिया, लेकिन फिर वहां पे वॉर वगैरह हो रहा है तो फिर हम उन्हें उस चीज को होस्ट किया है। पहली बार, पहली बार हमने चेस ओलंपियाड को होस्ट किया। कहां पे होस्ट किया था? तमिलनाडु में, जहां पे आपके तीन मैक्सिमम मेजर पोर्ट्स हैं। ठीक, मेजर पोर्ट क्या होते हैं? जिनके साथ हमारा इंटरनेशनल ट्रेड जहां से होता है उन पोर्ट्स को बोलते हैं। मूविंग ऑन, कौन सा वो देश है जहां पे लार्जेस्ट पिंक डायमंड मिला हुआ है? बहुत आसान क्वेश्चन। तो ये देश हमारा लुलुलोज नाम उसका है, पहले आप याद रखेंगे, और देश हमारा कौन सा है? अंगोला है। आगे टडोबा टाइगर रिजर्व, यहीं पे आप याद रखेंगे पहली बात, टाइगर डे किस दिन होता है? उस दिन होता है हमारा ट्वेंटी नाइन्थ जुलाई को, याद रखेंगे इसको, राइट। तो टाडोबा टाइगर रिजर्व हमारा ये कहां पे लोकेटेड है, किस राज्य में? कल भी मैंने आपको बताया था रात वाली क्लास में, तो ये है महाराष्ट्र में। Which has become the first state, कौन सा वो राज्य है पहला स्टेट जिसने कि एक, जिसके पास एक डेडिकेटेड सेमीकंडक्टर पॉलिसी है, राइट, जिसके पास एक डेडिकेटेड सेमीकंडक्टर पॉलिसी है, तो ये राज्य हमारा बच्चा गुजरात है। यही गुजरात से आप याद रखेंगे, गुजरात में हमारा नेशनल गेम भी हुआ था, डिफेंस एक्सपो भी हुआ था। गुजरात में कुछ दिन पहले अभी अटल ब्रिज का अनावरण भी किया गया था। अटल ब्रिज, अटल टनल अलग है, अटल ब्रिज हमारा अलग है, ध्यान रखेंगे। मूविंग ऑन, कौन सा शिपयार्ड है जिसने बनाया है भारत का पहला इंडिजीनियस एयरक्राफ्ट कैरियर? पहले तो आपसे ही पूछेगा पेपर में कि भैया भारत का पहला इंडिजीनियस यानी कि घर में बना हुआ एयरक्राफ्ट को ले जाने वाला कैरियर कौन है? तो वो है विक्रांत, नाम याद रखेंगे, आईएनएस विक्रांत है वो। लेकिन इसको बनाया किसने? तो इसको बनाया है, याद रखेंगे, बनाने वाला है Cochin shipyard, very very important. कौन बनाया है? कोचिन शिपयार्ड बनाया है, याद रखेंगे। आगे भारतीय नौसेना ने रिसीव किया है दो M H sixty R multi role helicopter. कौन से देश से ये हमारे हेलीकॉप्टर्स आए हैं? तो ये देश हमारा है बच्चा यूनाइटेड स्टेट्स, जहां से दोनों हमारे एम एच सिक्सटी हेलीकॉप्टर्स आए हुए हैं। कौन सा एडिशन है अभी वियतनाम इंडिया बायलैटरल आर्मी का जो अभी स्टार्ट हुआ है, राइट? वियतनाम और आर्मी की जो एक्सरसाइज है उसका कौन सा एडिशन अभी रिसेंटली स्टार्ट हुआ है? तो ये है बच्चा थर्ड एडिशन जो कि अभी हो रहा है वियतनाम और इंडिया के बीच में एक्सरसाइज हमारी। आगे, Which union ministry implemented the revamped distribution sector scheme? कौन सी वो यूनियन मिनिस्ट्री है जो एक्चुअली इंप्लीमेंट करती है रिवैम्प्ड डिस्ट्रीब्यूशन सेक्टर की हमारी एक स्कीम है। तो ये मिनिस्ट्री हमारी कौन सी है? मिनिस्ट्री ऑफ पावर, ठीक है। आप यहां से समझ सकते थे रिवैम्प्ड डिस्ट्रीब्यूशन कहीं ना कहीं आपकी पावर सेक्टर से एसोसिएटेड है। तो यूनियन मिनिस्ट्री हमारी जो पावर की है वो ये काम को देखती है या करती है। आगे कौन सा वो देश है बच्चा जो कि बना है top country FDI equity inflows के लिए? एफडीआई आपका होता है फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट, तो वो भारत में किस देश से सबसे ज्यादा मिला है हमें, किस देश से सबसे ज्यादा आया है? वो देश हमारा लगातार है that is Singapore, ठीक है। सिंगापुर से हमको मिला है टॉप मोस्ट हमारा जो एफडीआई इक्विटी इनफ्लो है वो है वहां से मैक्सिमम। आगे किसने रिप्लेस किया है चाइना के हैंग यूएन को as the richest women in Asia? Asia की रिचेस्ट वुमेन कौन बनी है? बेसिकली क्वेश्चन हमारा ये है। पहले चाइना की हमारी यांग हुएन थी, इनको रिप्लेस किया है किसने? इनको रिप्लेस किया है सावित्री जिंदल जी ने, ठीक है। सावित्री जिंदल जी ने इनको रिप्लेस किया है और ये बनी है। वुमेन की हम बात कर रहे हैं, मेन की बात नहीं कर रहे हैं। रिचेस्ट वुमेन बनी है एशिया की। आगे पीछी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो कि अभी न्यूज में थी, ये कौन से राज्य में है? पीछी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी बच्चा हमारा है केरला। और केरला से आपको याद आएगा केरला ने जीता था कभी कुछ दिन पहले क्या, हमारा संतोष ट्रॉफी, जो कि किसमें होती है? हमारा फुटबॉल में होती है, राइट। तो ये भी याद रखेंगे। फुटबॉल से आप याद रखो बैलन डियोर, बैलन डियोर मैंने आपको पढ़ाया था, राइट, याद करो, एलेक्सिया पुटला, राइट, तो वो नाम भी याद रखेंगे। बैलन डियोर अवार्ड किसको मिला था इस बार का। और फीफा वर्ल्ड कप भी आपका हो रहा है। फीफा पहली बार कब हुआ? 1930 में। विनर कौन? उरुग्वे, राइट। ये चीजें भी याद रखेंगे, 1930 में हुआ था पहली बार। आगे कौन सा वो देश है जिसने लॉन्च किया है second of the three space station module Wentian, यानी एक टोटल उनको तीन स्पेस स्टेशन मॉड्यूल उनके पास हैं, जिसमें से उन्होंने अभी दूसरा लॉन्च किया, उसका नाम है वेंटियन। ऐसा करने वाला ये देश कौन सा है? ये देश हमारा बच्चा चाइना है, राइट। ये करने वाला हमारा चाइना है। Next, Which nation has decided to quit the International Space Station after 2024? 2024 के बाद ये कौन सा देश है जिसने डिसाइड किया है कि ये भैया हमारे इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन को छोड़ देंगे? ये देश कौन सा है हमारा? देश हमारा बच्चा रशिया है, ठीक। तो रशिया सुनते ही आपको बहुत चीजें जो आपने अभी ऊपर पढ़ी वो भी याद आना चाहिए। आगे, दुनिया का सबसे ज्यादा ड्यूरेबल हाइड्रोजन फ्यूल सेल जिसको अभी किस देश की यूनिवर्सिटी ने, कौन सी यूनिवर्सिटी ने डेवलप किया है, आपको ये बताना है। तो आंसर इसका क्या है हमारा? हांगकांग की है वो, हांगकांग की university of science and technology, जिन्होंने ये, ये काम किया है, याद रखेंगे। आगे कौन सा वो देश है जिसने लॉन्च किया है गोल्ड कॉइन? टैकल करने के लिए इन्फ्लेशन, बहुत ज्यादा वहां पे इन्फ्लेशन हुआ है, उसको टैकल करने के लिए उन्होंने गोल्ड कॉइन लॉन्च किया है, नाम है Zimbabwe. Next, which state has topped in holding assembly sitting in 2021? कौन सा स्टेट है जिसने टॉप किया है होल्डिंग असेंबली सेटिंग, यानी कि मैक्सिमम सेटिंग। सेटिंग क्या होती है? जब आपकी असेंबली बैठती है, यानी कि लोग आके, जो आपके एमएलए होते हैं ना, वो आपके बैठते हैं, हाउस आपका सदन चलता है, उसको बोलते हैं। तो इसमें मैक्सिमम किसने किया है, उसका डेटा भी आया है, तो मैक्सिमम किया है हमारे केरला ने ही, याद रखेंगे, ठीक है। Next, a new species of dams damsel fly, एक नई स्पीसीज मिली है किसकी? डैमसल फ्लाई की, जो कि अभी डिस्कवर हुई है किस राज्य में? केरला, उत्तराखंड, असम या फिर तमिलनाडु। तो ये राज्य हमारा बच्चा कौन सा है? राज्य हमारा है केरला, जहां पे ये चीज हुई है। आगे, the fourth edition of joint military exercise Al Najah. Al Najah किसकी? ये जो फोर का मतलब क्या हुआ ना कि फोर्थ एडिशन हुआ है। तो अल नजाह एक मिलिट्री की एक्सरसाइज है किसके बीच में? भारतीय सेना और किसके बीच में है? तो ये है भारतीय सेना और ओमान सेना के बीच में। तो ओमान के साथ हम करते हैं अल नजाह नामक एक्सरसाइज, याद रखेंगे इसको। इन वेस्ट बंगाल में स्टेट गवर्नमेंट ने बनाया है सात नए डिस्ट्रिक्ट। ये करने के बाद टोटल नंबर ऑफ डिस्ट्रिक्ट कितने हो जाएंगे कहां पे? वेस्ट बंगाल में। तो ये टोटल नंबर ऑफ डिस्ट्रिक्ट हमारे हो जाएंगे थर्टी, तीस टोटल डिस्ट्रिक्ट हमारे हो जाएंगे कहां पे? वेस्ट बंगाल में। आगे, कौन सा हमारा स्मार्ट सिटी है जो कि बना है पहला smart city in India to receive data from Google EI? Google से डेटा रिसीव करने वाला पहला स्मार्ट सिटी भारत का कौन बना है? यह है हमारा औरंगाबाद का smart city. Aurangabad smart city बना है पहला smart city to receive data from Google's EI. Satyendra Prakash ji बने हैं नए principal director press information bureau के। तो ये प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो, अभी आप यहां पे याद करो रंजना जी को, कल ही मैंने आपको पढ़ाया था रंजना जी, रंजना देसाई जी को याद करो, ठीक है। तो प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो एस्टैब्लिश कब हुआ था? ये एस्टैब्लिशमेंट इसका कब हुआ था? एस्टैब्लिश बच्चा आपका हुआ था उन्नीस सौ उन्नीस में। इसी उन्नीस सौ उन्नीस के पहले दो साल पहले आता है उन्नीस सौ सत्रह। उन्नीस सौ सत्रह ऐसा खास क्या था? खास था कांग्रेस के लिए। कांग्रेस के लिए खास कैसे था? कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्षा, पहली महिला प्रेसिडेंट, राइट, एनी बेसेंट बनी थी उन्नीस सौ सत्रह को कलकत्ता सेशन में ही, याद रखेंगे। और पहली भारतीय महिला जो बनी हो कांग्रेस की अध्यक्षा वो है उन्नीस सौ पच्चीस कानपुर में, कौन? सरोजनी नायडू जी हमारी, जो कि पहली गवर्नर भी बनी थी बाद में जाके, पहली विमेन गवर्नर, राइट। तो ऐसे आप रिकॉल करोगे और ऐसे याद करेंगे। आगे, Pacific Dragon ballistic missile defence exercise एक बाइनियल ड्रिल है तीन मेजर कंट्रीज के साथ, ठीक है। और इसमें से एक देश वो कौन है जो उसका हिस्सा नहीं है, यानी तीन देश हैं एक देश नहीं है। तो ये होता है जापान, यूएसए और साउथ कोरिया के बीच में। तो फिलीपींस इसका हिस्सा नहीं है, राइट, फिलीपींस हमारा इसका हिस्सा नहीं है। नेक्स्ट, कौन सा देश है जिसने ऑर्गेनाइज किया है exercise pitch black? Pitch black नाम की एक्सरसाइज को कंडक्ट किसने किया है? इसी देश ने किया है ककाडू नाम की एक्सरसाइज को भी। देश का नाम है Australia. Next, which state signed an MOU with NITI Aayog? कौन से राज्य ने एक एमओयू होता है मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग, किसके साथ साइन किया है? नीति आयोग के साथ। किस चीज के ऊपर? इनहेंस करने के लिए लर्निंग आउटकम ऑफ स्टूडेंट, बच्चों के जो लर्निंग आउटकम है उसको इनहेंस करने के लिए एक एमओयू साइन किया गया है। वो राज्य हमारा है अरुणाचल प्रदेश। नेक्स्ट, कौन सा स्टेट या यूटी है जिसने इनॉग्रेट किया है स्कीम डिपार्टमेंट ऑफ वुमेन की हमारी एक स्कीम है जो कि मिल्क और एग देती है बच्चों को आंगनवाड़ी में भी। आंगनवाड़ी आपके होती हैं गांव वगैरह में, आपने सुना होगा इसको। तो ये स्कीम हमारी केरला की है जहां पे दूध और ये अंडे भी मिला करेंगे। नेक्स्ट, Which state astronomical observatory has been included in the UNESCO list of important endangered heritage observatory? कौन से राज्य का हमारा एक, एक एस्ट्रोनॉमिकल ऑब्जर्वेटरी है जिसको कि यूनेस्को ने अपने लिस्ट में जगह दी है? तो ये बच्चा, इसका नाम क्या है? इसका नाम है हमारा राज्य का बिहार, जहां पे मैक्सिमम गोल्ड रिजर्व भी मिला था अभी कुछ दिन पहले, आपने पढ़ा हुआ है इसको भी। नेक्स्ट, कौन बने हैं हमारे लेटेस्ट यानी कि नए चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया? तो वो है हमारे जस्टिस यूवी ललित जी। और अभी ये भी चेंज हुआ है, ठीक है, एक और हमारे नए बने हैं। तो ये नेम नहीं पूछेगा, ठीक है, क्योंकि नेम आपके चेंज होते रहते हैं। बहुत जल्दी रिटायर हो गए थे ये, ये बहुत जल्दी हो गए थे रिटायर, क्योंकि 49 मैंने पूछा हुआ है, इसलिए इसका आंसर ये होगा। आपसे पेपर में लेटेस्ट पूछेगा फिफ्टियथ, ठीक है, तो या तो आपसे ये पूछेगा या आपसे ये पूछेगा भैया कि एलिजिबिलिटी क्या होती है चीफ जस्टिस बनने की। इनको जज, जस्टिस बनने की यानी चीफ जस्टिस बनने की कोई भी मिनिमम एज नहीं होती है, लेकिन मैक्सिमम एज होती है कि 65 ईयर के बाद ये लोग सुप्रीम कोर्ट का जज नहीं बन पाएंगे। हाई कोर्ट के जज बनने के लिए मैक्सिमम एज चाहिए आपकी 62, सुप्रीम कोर्ट के लिए चाहिए आपकी 65। तो ये एज लिमिट है, लेकिन उसके अलावा और कोई नहीं है, ठीक है। तो ये फोर्टी नाइन्थ है, इसलिए इसका आंसर होगा यूयू ललित, ठीक है। चलिए, इंडियन नेवी कंडक्टेड एक एक्सरसाइज कहां पे? अटलांटिक ओशन में। किस देश के साथ अभी हमने एक्सरसाइज को कंडक्ट किया है? तो ये हमारा है फ्रांस, ठीक है। Next, Ministry of Culture has organised the Tiranga Utsav to celebrate which birth anniversary of Pingali Venkayya? तो मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर ने ऑर्गेनाइज किया है एक तिरंगा उत्सव। कौन सा बर्थ एनिवर्सरी था? ये फेमस क्यों है? बिकॉज इन्होंने हमारा नेशनल फ्लैग डिजाइन किया था, very important, Pingali Venkayya ji, right. तो ये हमारा इनका अभी वन फोर्टी सिक्स्थ जन्म महोत्सव आप उनको बोल सकते हो, या बर्थ एनिवर्सरी था one forty sixth. Next, Rakhigarhi which has been seen in the news. Rakhigarhi एक साइट है आपकी इंडस वैली सिविलाइजेशन की, जिसको आप हड़प्पन सिविलाइजेशन भी बुलाते हो, राइट। तो वहीं का हमारा रखाईगढ़ी एक साइट है। ये कौन से स्टेट में है प्रेजेंटली? तो ये हमारा आता है बच्चा हरियाणा में, ठीक है। जैसे आपका लोथल है गुजरात में, वैसे ही रखीगढ़ी कहां पे है? हरियाणा में है। नेक्स्ट, दुनिया का सबसे बड़ा largest floating solar power plant, very important, Bharat में है दुनिया का सबसे बड़ा फ्लोटिंग यानी कि फ्लोट करने वाला सोलर पावर प्लांट। ये कौन से डिस्ट्रिक्ट में बना है? तो ये है आपका खांडवा डिस्ट्रिक्ट। खांडवा डिस्ट्रिक्ट में बच्चा ये चीज हुई है। राज्य कौन सा है आप मुझे बताओगे नीचे कमेंट सेक्शन में, कौन सा राज्य है जहां पे ये चीज है। नेक्स्ट, दी गेल्डिंगा डलिर वोल्केनो, नाम भी क्या रखा है भाई, ये भी एरप्ट हुआ है और अभी आपका मोना लो <clears throat> भी एरप्ट हुआ है। कहां पे है वो? हवाइन आइलैंड में है।
ठीक है, हवाइन आइलैंड में है। अब तो पेपर बन गया होगा शायद, तो नहीं पूछेगा, बट स्टिल याद रखो, ठीक है। तो ये हमारा एक वोल्केनो है जो एरप्ट हुआ है, ये कौन से देश का है? तो ये हमारा है बच्चा आइसलैंड का, आइसलैंड में यह वोल्केनो मिला हुआ है। Next, who made the first multi spectral map of Mars available? Mars का एक मल्टी स्पेक्ट्रल मैप किसने प्रोवाइड किया है, किसने अवेल, अवेलेबल किया है? तो आंसर है बच्चा इसका हमारा नासा, ठीक है। नेक्स्ट, कौन सा एक ऑर्गेनाइजेशन है जिसने टेस्ट फायर किया है indigenously developed laser guided ATGM, ठीक है, कौन सा है ये हमारा एक ऑर्गेनाइजेशन जिसने चीज बनाया है? तो ये बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, ऐसे काम हमारे यहाँ पे डीआरडीओ ही देखता है, ठीक है, डीआरडीओ ही इस काम को करता है। नेक्स्ट, कौन सा वो देश है जिसने कि कंडक्ट किया है largest ever military drill around Taiwan? अब ये न्यूज में क्यों था? बिकॉज आपको पता है ताइवान ऐसा हिस्सा है जिसको चाइना अपना मानता रहा है, ठीक है। तो ये कौन सा देश है अभी जिसने कि क्या किया है आ, अपना लार्जेस्ट मिलिट्री ड्रिल, लेकिन यहाँ पे क्या है ना, ताइवान के साथ नहीं, क्वेश्चन ये है कि ताइवान के आसपास के एरिया में, और क्योंकि आपको पता है कि चाइना और ताइवान में बनती नहीं है, तो उसी चीज को लिए बेसिकली ये काम किया गया है कि चाइना ने ताइवान के बगल एक बहुत ही बड़ी एक्सरसाइज कंडक्ट की है। नेक्स्ट, फिनलैंड ने अप्रूव किया है नेटो ज्वाइन करने को, उनका जो एप्लीकेशन था उसको अप्रूवल मिला है by US Senate along with which country. तो मैंने आपको लास्ट में पढ़ाया था कि दो देश हैं जो ज्वाइन करना चाहते हैं नेटो, ठीक है, दो देश हमारे ज्वाइन करना चाहते हैं नेटो, जिसमें से फिनलैंड को अप्रूवल मिल गई है, तो ये है हमारे फिनलैंड और स्वीडन। फिनलैंड और स्वीडन हमारे वो दो देश हैं जो नेटो ज्वाइन करने के लिए इन्होंने एप्लीकेशन दिया हुआ था। नेक्स्ट, कौन सा राज्य है जहां पे गवर्नमेंट ने डिसाइड किया है कि वो डेवलप करेंगे वन संस्कृत स्पीकिंग विलेज हर डिस्ट्रिक्ट में, हर डिस्ट्रिक्ट में एक ऐसा गांव होगा जो संस्कृत बोलेगा। तो ये राज्य हमारा कौन सा है बच्चा? राज्य हमारा है Uttarakhand. Very very important question, ठीक है। तो ये राज्य हमारा है उत्तराखंड जहां पे ये चीज की गई है। Next, which country chairs the UN Security Council Counter Terrorism Committee for 2022? UN Security Council Counter Terrorism Committee, तो ये कौन से देश ने इसको चेयर किया है, यानी कि हेड किया है? देश का नाम है भारत, हमने इस काम को किया है। नेक्स्ट, दानोरी मिशन, बहुत सिंपल, आप तो एकदम रट गया होगा आपको, राइट। किसका है भैया? साउथ कोरिया को। फ्लोटिंग सिटी कौन सी है पहली, कहां बन रही है? साउथ कोरिया की। बस, तो ऐसे रिकॉल करके। उबर कप कौन जीता इस बार का? Badminton, South Korea. अगला, भारतीय नौसेना का जो ऑल फीमेल क्रू है उसने कंप्लीट किया है अपना कौन सा एडिशन सोलो मैरीटाइम मिशन का। तो एडिशन था बच्चा, पहला ही था इसलिए न्यूज में था ऑब्वियसली, ठीक है। तो पहला मिशन था उनका जिन्होंने उन्होंने जिसमें इन्होंने क्या किया, ऑल फीमेल क्रू था, उसमें कोई भी मेल मेंबर नहीं था, ठीक है, ध्यान रखेंगे। Next, What is the name of the satellite developed by 750 girls across 75 rural schools to be launched by ISRO?
उस सैटेलाइट का नाम क्या है जिसको डेवलप किया है 750 गर्ल्स ने 75 रूरल स्कूल के आ, मतलब मिला के आ, जिसको कि इसरो लॉन्च करने वाली है। नाम क्या है बच्चा उसका? नाम है उसका आजादी सैट, ठीक है। Next, first flight of Akasa Air, ये राकेश जी की आ, एक उनकी बोल सकते हो आप एयरक्राफ्ट या एयर करियर है उनका, ठीक है। सो जो उनकी डेथ हो गई थी कुछ दिन पहले भी, right. So Akasa Air inaugurate हुआ है और इसकी जो पहली फ्लाइट हमारी है वो कौन से दो शहरों के बीच में थी? तो ये दो शहर में से एक शहर तो आपका अहमदाबाद है, दूसरा शहर हमारा मुंबई है। तो आंसर क्या होगा? मुंबई से अहमदाबाद। अगला, कौन बने हैं हमारे देश के फोर्टीन्थ वाइस प्रेसिडेंट? इनका व्याख्यान मिलता है आर्टिकल नंबर 63 में, ठीक है। वाइस प्रेसिडेंट की हम बात कर रहे हैं तो ये हमारे फोर्टीन्थ वाइस प्रेसिडेंट हैं, इनको हम रिमूव कर सकते हैं इफेक्टिव मेजॉरिटी से, जो आपके बुक में लिखा होता है majority of then members, majority of then members लिखा भी होता है, आपने देखा होगा, ठीक है। तो ये कौन है भैया, कौन बने हैं? तो इनका नाम है जगदीप धनखड़ जी। नेक्स्ट, बढ़े चलो एक कैंपेन है आजादी का अमृत महोत्सव के अंदर, कौन से सेंट्रल मिनिस्ट्री ने इस चीज को लॉन्च किया है? तो वो हमारी है मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर। आगे, परवेज परवाज मार्केट लिंकेज स्कीम किस यूटी की स्कीम है? परवाज मार्केट लिंकेज स्कीम ये हमारी है जम्मू एंड कश्मीर की हमारी स्कीम। आगे, गुस्तावो पेट्रो ये बने हैं प्रेसिडेंट किस कंट्री के? गुस्तावो पेट्रो ये बने हैं प्रेसिडेंट हमारे कोलंबिया के अभी। आगे, in which state Arignar Anna zoological park, Arignar Anna zoological park news में था अभी, ये कौन से राज्य में है? तो ये है बच्चा हमारे तमिलनाडु में। फिर से सब कुछ रिकॉल करेंगे, आपको मेमोरीज याद आएंगी तमिलनाडु की, यहाँ पे जितनी चीज आपने अभी तक पढ़ी हुई है। भारत का पहला अंडर वाटर मेट्रो, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। भारत का पहला अंडर वाटर मेट्रो कहां पे इनॉग्रेट किया गया है, कौन से शहर में? शहर का नाम है कोलकाता, वेरी इंपॉर्टेंट, जहां पे मेट्रो जोन भी है, उसका हेडक्वार्टर भी है, आपके रेलवे का एक जोन है ना आपका, उसका हेडक्वार्टर कोलकाता है, ध्यान रखेंगे। Which country scientist have prepared artificial embryos? Artificial embryo, embryo बनता है, जाइगोट बनता है, राइट, आपने सुना होगा ये चीजें, फर्टिलाइजेशन आपने सुना होगा, जाइगोट, ठीक है। तो ये हमारा कौन सा देश के साइंटिस्ट ने एक आर्टिफिशियल रूप में तैयार किया है? तो ये हमारा है इजराइल, याद रखेंगे। नेक्स्ट, दुनिया का सबसे बड़ा रेलवे ब्रिज, ठीक है, कहां पे किस बन रहा है? भारत में, भारत में बन रहा है, चेनाब की बात कर रहे हैं हम, चेनाब रेलवे ब्रिज बन रहा है भारत में, कौन से स्टेट या कौन से यूटी में है? तो ये बच्चा हमारे जम्मू कश्मीर में है, जहां पे हमारा चेनाब जो ब्रिज है उस पे उसका नाम है, वो हमारा दुनिया का सबसे हाईएस्ट रेलवे ब्रिज है। और आपको पता है चेनाब लार्जेस्ट ट्रिब्यूटरी है किसकी? इंडस रिवर की, लार्जेस्ट ट्रिब्यूटरी है हमारी इंडस रिवर की।
कौन? चेनाब। आगे, विच स्टेट गवर्नमेंट ने लॉन्च किया है पंचामृत योजना? किस चीज के लिए? फार्मर्स की इनकम को डबल करने के लिए। ये राज्य हमारा है उत्तर प्रदेश जिसने ये चीज को किया हुआ है। आगे, कौन बना है पहला भारतीय सोशल साइकोलॉजिस्ट? किस चीज के ऊपर? UN sorry US heritage wall of fame of the society for personality and social psychology. कौन वो भारत पहला भारतीय सोशल साइकोलॉजिस्ट है? किस चीज का? US heritage wall of fame, जिसमें उसमें उनको जगह दी गई है बेसिकली। किस टॉपिक पे? Society for personality and social psychology. तो नाम क्या है उनका? उनका नाम है भैया रामाधार सिंह, नॉट रामाधीर, याद रखेंगे आप, <laughs> रामाधार सिंह, ठीक है। ओके, नेक्स्ट, प्राइम मिनिस्टर ने इनॉग्रेट किया है two G ethanol plant. Ethanol blending अभी आपने सुना होगा। टू जी इथेनॉल प्लांट किस सिटी या किस स्टेट में? तो ये बच्चा हमारा है पानीपत में चीज हुई है। आगे, जेम्स मरापे ये बने हैं प्राइम मिनिस्टर कौन से देश के? जेम्स मरापे बने हैं पापुआ न्यू गिनिया के हमारे नए प्राइम मिनिस्टर। आगे, Which of the following two countries have withdrawn from the cooperation group between China and Central and Eastern European countries? कौन से वो दो देश हैं जिन्होंने इससे विड्रॉ कर लिया है? तो वो दो देश हमारे बच्चा हैं, एक तो लैटविया है और एक एस्टोनिया है। लैटविया और एस्टोनिया हमारे दो देश हैं जिन्होंने इस चीज को किया हुआ है, ठीक है। आप मुझे कमेंट में बताएंगे कि बाल्टिक नेशन में कौन-कौन आता है। बाल्टिक नेशन एक आपने टर्म सुना होगा, उसमें कौन-कौन से देश हैं जो हमारे आते हैं, ठीक है। Next, which of the following has been approved as a booster dose? Booster dose के तौर पे इसमें से कौन सी वैक्सीन है जिसको अप्रूवल दिया गया है? नाम है इसका कोर्बीवैक्स, ठीक है। कोर्बीवैक्स को एक बूस्टर डोज की तरह हम यूज कर रहे हैं, ठीक। नेक्स्ट, रशिया ने अभी लॉन्च किया है एक ईरानियन सैटेलाइट ऑर्बिट में, कहां से? कजाकिस्तान से। नाम क्या है इस ईरानियन सैटेलाइट का? तो नूरी तो आपको पता है, राइट, नूरी आपको पता है किसका है? तो इसका नाम है खय्यम। खय्यम नाम है इस हमारी ईरान की सैटेलाइट को, जिसको अभी की साउथ कजाकिस्तान से क्या किया गया है, आ, बोल सकते हो आप, इसको लॉन्च किया गया है। नेक्स्ट, इंडियन एयरफोर्स की कंटिंजेंट किस left which country to participate in a four day bilateral exercise Udar Shakti. तो कौन से जगह पे बेसिकली अभी गई है हमारी इंडियन एयरफोर्स कुछ महीनों पहले उदार शक्ति नामक एक्सरसाइज में भाग लेने के लिए? तो इस देश का नाम क्या है? हमारे देश का नाम है हमारा मलेशिया। नेक्स्ट, कौन सी मिनिस्ट्री है जिसने लॉन्च किया है स्माइल 75 इनिशिएटिव? स्माइल 75 नामक इनिशिएटिव किस मिनिस्ट्री ने लॉन्च किया है? तो ये बच्चा हमारी है ministry of social justice and empowerment ने, एम्पावरमेंट ने इस काम को किया हुआ है। Next, who became the first South Asian to win the Lisbon Tunnel Lifetime Achievement Award? Lisbon Tunnel Lifetime Achievement Award ये बेसिकली भैया किसको आ, मिला है? तो ये मिला है मरीना तबस्सुम को। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट बच्चा, पहले भी मैंने आपको इसको पढ़ाया है लेकिन फिर से आप याद रखेंगे। और ये मैं आपको पीडीएफ भेज दूंगा यहाँ पे भाई, सीडीएस journey SSC आप सर्च करोगे टेलीग्राम पे आपको मिल जाएगा, मैं आपको यहीं भेज दूंगा, ठीक है। ये पीडीएफ जिसमें मैं लिख रहा हूं एक मैंने आपको ऑलरेडी भेज दी है, ठीक है। नेक्स्ट, Which state has implemented the one MLA one pension, यानी कि अगर आप एक बार एमएलए बनोगे तो आपको एक ही पेंशन मिलेगी। एक एमएलए वन पेंशन प्रोग्राम कौन से राज्य ने लॉन्च किया है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये राज्य हमारा है पंजाब, सुना होगा आपने अभी वहां पे न्यूज में, पंजाब है हमारा ये राज्य। आगे, Which country has become the world's first country to approve Omicron vaccine? Omicron vaccine कौन से देश ने अप्रूव किया है अभी? ऐसा करने वाला पहला देश बना है, देश का नाम है यूके, that is United Kingdom, जहां पे अभी ऋषि सुनक जी भारतीय मूल के बने हैं हमारे प्राइम मिनिस्टर, राइट, याद रखेंगे। नेक्स्ट, कौन सा स्टेट है वो जिसने रिसीव किया है अगस्त्यमलाई एलिफेंट रिजर्व, क्योंकि उनका बना है पांचवा एलिफेंट रिजर्व, ठीक है। एलिफेंट से आप याद करोगे प्रोजेक्ट एलिफेंट 1992 किस लिए था? एलिफेंट को सेव करने के लिए। प्रोजेक्ट टाइगर भी आपको याद आएगा 1973, ठीक है। तो ये हमारा कौन से राज्य में है? ये हमारा बच्चा है तमिलनाडु में हुआ था ये चीज भी हमारी। नेक्स्ट, उदार शक्ति एक, फिर से वही चीज आपकी आ गई, उदार शक्ति एक बायलैटरल एक्सरसाइज है जो कि कौन से दो देश के बीच में हुई है? तो भारत और कौन सा देश है हमारा? मलेशिया, बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट, कौन बना है नया प्रेसिडेंट केन्या का? केन्या के नए प्रेसिडेंट हमारे बने हैं विलियम रूतो जी, विलियम रूतो बने हैं नए प्रेसिडेंट केन्या के। आगे, इंप्रूव करने के लिए सिक्योरिटी ऑफ पैसेंजर्स भारतीय रेलवे ने क्या किया है? आरपीएफ अलॉन्ग विद आरपीएफ के साथ रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स के साथ एक ऑपरेशन जो लॉन्च किया था उसका नाम क्या है? उसका नाम है ऑपरेशन यात्री सुरक्षा। Next, India has gifted Dornier maritime reconnaissance aircraft to which neighbouring country? किसको गिफ्ट किया है भारत ने ये? तो ये भारत ने गिफ्ट किया है श्रीलंका को। आगे, कौन बना है नया एग्जीक्यूटिव सेक्रेटरी ऑफ यूएनएफसीसीसी? इसके नए एग्जीक्यूटिव सेक्रेटरी हमारे कौन बने हैं? तो वो है हमारे साइमन स्टेल जी। आगे, कौन से कंट्री ने साइन किया है क्लाइमेट चेंज और हेल्थ केयर बिल 750 बिलियन डॉलर का? तो ये साइन किसने किया है? साइन किया है यूएसए ने ही। आगे, क्या नाम है भारत की पहली सलीन वाटर लैंटर्न का? तो ये हमारा नाम इसका क्या है? प्रकाश, रोशनी, जगमग या फिर सूर्या। तो ये है हमारी रोशनी नाम है इसका। Next, BRO will will build a steel slag road, बहुत फेमस है, इन विच स्टेट? तो ये आपको पता होगा, याद आएगा अभी आपको कि भारत का पहला स्टील स्लैग रोड कहां पे है? सूरत में बना था। तो वो भी आपसे प्रश्न पूछता है कि भारत का पहला स्टील स्लैग रोड कहां बना? सूरत में। रिसेंटली बीआरओ और किस जगह पे स्टील स्लैग रोड बना रहा है, ये बनाने वाला है? तो ये है हमारा अरुणाचल में। बीआरओ क्या होता है? Border road organisation. Next, the government of India unveils the Manthan platform, किस लिए? मंथन नाम का प्लेटफॉर्म किस लिए बनाया गया है? तो यह है एक कोलैबोरेशन के लिए इंडस्ट्री और रिसर्च इंस्टीट्यूट्स के लिए, जिस to implement technology based social impact innovations, ठीक है। तो एक कोलैब करने के लिए बिटवीन इंडस्ट्री एंड जो रिसर्चर्स हमारे रिसर्च कर रहे हैं उनके बीच में मंथन नाम का एक प्लेटफॉर्म बनाया गया। आगे, कौन सा स्टेट बना है पहला स्टेट हर घर जल सर्टिफाइड स्टेट? ये मैंने आपको कल भी बताया था, इसका नाम है गोवा, ठीक है।
नेक्स्ट, वही गोवा जहां पे हमारा अगला नेशनल गेम होगा, याद रखेंगे। कौन सा देश है जो बना है पहला देश to make period products free of for all, जो हमारे पीरियड प्रोडक्ट्स होते हैं, और कोई इसमें कोई शर्म की बात नहीं है, ठीक है। आप जिस एज में हो ना, इन चीजों पे आप डिस्कस कर सकते हो भाई, ठीक है, इन सब चीजों पे आप डिस्कस कर सकते हो। ये जो हमारे सोसाइटी में बहुत टबू है ना ये टॉपिक, ऐसा कुछ नहीं है, बहुत ही नेचुरल, बहुत ही नॉर्मल चीज है ये, ठीक। सो, कौन सा वो देश बना है पहला देश जिसने कि पीरियड के जो भी हमारे प्रोडक्ट्स होते हैं उसको फ्री किया है? तो ये देश हमारा बच्चा कौन सा है? देश हमारा है स्कॉटलैंड, इस काम को करने वाला। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, Scotland. Which state has announced that Dahi Handi will now be recognized as an official sport? Dahi Handi बना है एक ऑफिशियल स्पोर्ट, ये किसने रिकॉग्नाइज किया है? कौन सा हमारा स्टेट है? तो ये बच्चा हमारा है महाराष्ट्र, जहां पे चीज हुई है। Next, Which state government has launched the Vidyarath School on Wheel project? Vidyarath जिसका मतलब है स्कूल ऑन व्हील प्रोजेक्ट है, ये कौन से राज्य का हमारा स्कीम है? तो ये बच्चा हमारा असम की स्कीम है। आर्टेमिस 3 ये एक मून लैंडिंग मिशन है किस कंट्री का? याद करो, मैंने आपको पढ़ाया था नासा का, तो नासा कहाँ का है? यूएसए का है। आगे मोक।